नमस्कार हम सब को पता है मेरे प्यारे देश्वासियों नमस्कार हम सब को पता है आज मेजर ध्यानचेंजी की जन्म जैन्ती है और हमारा देश उनकी स्मृति में इसे राष्ट्रिय खेल दिवस के रुप में मनाता भी है मैं सोच रहा था कि शायद इस समय मेजर ध्यानचेंजी की आत्मा जहां भी होगी बहुती प्रसंदता का अनुभव करती होगी क्योंकि दुनिया में भारत की होगी का डंका बगजाने का काम ध्यानचेंजी की होगी ने किया था और चार दसक बाद, करीब करीब 41 साल के बाद भारत के नवजवानों ने, बेटे और बेटियों ने होगी के अंदर फिर से एक बार जान भर दी और कितने ही पदग क्योंने मिल जा रहे हैं लेकिन जब तक होकी में पदग नहीं मिलता भारत का कोई भी नागरिक विजय का आनंद नहीं ले सकता है और इस बार ओलेंपिक में होकी का पदग मिला चार दसक के बाद मिला आप कलपणा कर सकते हैं मेजर ध्यानचेंजी के दिल पर उनकी आत्मा पर वो जहां होंगे वहाँ कितनी प्रसनता होती होगे और ध्यानचेंजी का पूरा जीवन खेल को समर्पित था और इसलिए आज जब हमें देश के नवज़मानों में हमारी बेटे बेटियों में खेल के परती जो आकर्शन नजरा रहा है माता पिता को भी बच्चें अगर खेल में आगे जा रहे हैं तो खुशी हो रही है ये जो ललग दिख रही है न मैं समरता हूँ यही मेजर द्यानचेंजी को बहुत बड़ी सरदाज ली रहा है साथियों जब खेल कुट की बात होती है न तो स्वाभावी के हमारे सामने पूरी युवा पीड़ी नजराती है और जब युवा पीड़ी के तरफ गौर से देखते हैं कितना बड़ा बड़लाव नजरा रहा है युवा का मन बदल चुका है और आज का युवा मन गीसे पीटे पुराने तौर तरीकों से कुछ नया करना चाहता है हट करके करना चाहता है, आज का युवा मन बने बनाए रास्तों पर चलना नहीं चाहता है, वो नए रास्ते बनाना चाहता है, अन्नोन जगा पर कदम रखना चाहता है, मंजिल भी नहीं, लक्ष भी नहीं, राह भी नहीं, और चाह भी नहीं, और एक बार मन में ठाल लेता है जी जान से जुड़ जाता है दिन रात मेहनत कर रहा है हम देखते हैं अभी कुछ समय पहले ही भारत ने अपने स्पेस सेक्टर को ओपन किया और देखते ही देखते युआ पिडी ने उस मोके को पकड़ लिया और इसका लाब उठाने के लिए कॉलेजों के स्टूडन्स यु करके आगे आए हैं और मुझे पक्का भरोसा है आने वाले दिनों में बहुत बड़ी संख्या ऐसे सेटेलाइट्स की होगी जो हमारे युवाओं ने हमारे छात्रों ने हमारे कॉलेज ने हमारे उनिवर्सिटी ने लेब में काम करने वाले स्टूडन्स ने काम किया होगा इसी तरह आज जहां भी देखो किसी भी परिवार में जाओ कितना ही संपन्न परिवार हो पढ़े लिखे परिवार हो लेकिन अगर परिवार में नवजवान से बात करो तो वो क्या कहता है वो अपने परिवारी जो परंपराव से हट करके कहता है मैं तो स्टार्ट अप कर देख रहा है और मैं उसमें उजवल भविश के संकेत देख रहा हूं अभी कुछ दिन पहले ही हमारे देश में खिलोनों की चर्चा हो रही थी देखते जब हमारे युवाओं के ध्यान में विशाया उन्होंने विमन में ठाल लिए कि दुनिया में भारत के खिलोना की कि अब भारत का हिस्सा बहुत कम है नहीं खिलोने कैसे बनाना खिलोना के वेवीतिता क्या हो खिलोने में टेक्नलोजी क्या हो चाइड्स ऐकोलोजी के अनुरूप कैसे हो आज हमारे देश का युवां उसकी वरध्यान के इंद्रित कर रहा है कुछ कॉंटिबूट करने चा आम तोर पर हमारे हां सभाव बन चुका था होती है चलो यार चलता है लेकिन मैं देख रहा हूं मेरे देश का युवा मन अब सर्वस्रेश्ट की तरफ अपने आपको केंद्रित कर रहा है सर्वत्म करना चाहता है सर्वत्म तरीकि से करना चाहता हैं यह भी राश्ट्र की 받 बड़ी शक्ती बनकर उभिड़ेगा साथ यह इस पर पर ऑल्लिम्पिक ने बहुत बड़ांव पैदा किया है, ऑल्लिम्पिक के खेल पूरे हूए अभी पहर अलिम्पिक चल रहा है देश को हमारे इस खेल जगत में जो कुछ भी हुआ विश्व की तुलना में भले कम होगा लेकिन विश्वास भरने के लिए तो बहुत कुछ हुआ आज युवा सिर्फ स्पोर्ट के तरफ देखी रहा ऐसा नहीं है लेकिन वह उससे जुड़ी संभावनाओं की भी और देख रहा है उसके पूरे एको सिस्टिम को बहुत बारिकी से देख रहा है उसके सामर्थ को वह समझ रहा है और किसे ने किसी रूप में खुद को जोड़ना भी चाहता है अब वो कन्वेंशनल चीजों से आगे जाकर न्यू डिसिप्रिंस को अपना रहा है और मेरे देशवासियों जब इतना मोमेंटम आया है हर परिवार में खेल की चर्चा शुरू हुई है आप भी बताइए मुझे क्या ये मोमेंटम को अब थमने देना चाहिए रुकने देना चाहिए जी नहीं आप भी मेरी तरह ही सोत्ते होंगे अब देश में खेल, खेलकूत, स्पोर्ट्स, sportsman spirit अब रुकना नहीं है इस मोमेंटम को पारिवारिक जीवन में, सामाजीक जीवन में, राष्टव जीवन में, स्थाही बनाना है उर्जा से भर देना है निरन तर नई उर्जार से भरना है गर हो, बाहर हो, गाँ हो, शहर हो हमारे खेल के मैदान भरे हुए होने चाहिए सब खेले, सब खेले और आपको वियाद है न, मैंने लाल किले से कहा था सब का प्रयास, जी हाँ, सब का प्रयास सब के प्रयाद से ही भारत खेलों में वो उंचाई प्राप्त कर सकेगा जिसका वो हगदार है मेजर ध्यानचन जी जैसे लोगों ने जो राह बताई है उसमें आगे बढ़ना हमारी जिम्मेवारी है बरसो बाद देश में ऐसा कालखंड आया है कि खेलों के प्रती परिवार हो समाज हो राज्य हो राष्ट्र हो एक मन से सब लोग जुढ रहे हैं मेरे प्यारे नवजवानों हमें इस अवसर का फाइदा उठाते हुए अलग अलग प्रकार के स्पोर्ट में महारत भी हासिल करनी चाईए गाऊं गाऊं खेलों की स्परधाएं निरंतर चलते रहनी चाईए स्पर्धा में से ही खेल विस्तार होता है खेल विकास होता है खिलाड़ी भी उसी में से निकलते हैं आईए हम सभी देशवासी इस मोमेंटम को जितना आगे बढ़ा सकते हैं जितना योगदान हम दे सकते हैं सब का प्रयास इस मंत्र से साकार करके दिखाएं मेरे प्यारे देश्वासियों कल जन्माष्टमी का महा परव भी है जन्माष्टमी का यह परव यानि भगवान स्रीकृष्ण के जन्म का परव हम भगवान के सब स्वरूपों से परिशीत है नठकट कनिया से लेकर के विराट रूप धारन करने वाले कृष्ण तक सास्त्र सामर्थ से लेकर के सस्त्र सामर्थ वाले कृष्ण तक कला हो, सौंदर्य हो, माधूर्य हो, कहां कहां कृष्ण है लेकिन ये बाते में इसलिए कर रहा हूँ कि जन्मास्ट में एक से कुछ दिन पूर्भव मैं ऐसे दिल्चस्प अनभव से गुजरा हूँ तो मेरा मन करता है मैं ये बाते आप से करूँ आपको याद होगा इस महने की 20 तारीकों भगवान सोमनात मंदिर से जुड़े निर्मान कारियों का लोकारपण किया गया सोमनात मंदिर से 3-4 किलोमेटर दुरी पर ही भालका तीर्थ है ये भालका तीर्थ वो है जहां भगवान सीकुष्ण ने धर्ती पर अपनी अंतिम पल विताई थी एक प्रकार से इस लोग की उनकी लीलाओं का वहाँ समापन हुआ था सोमनात ट्रस्ट द्वारा उस सारे ख्षेतर में विकास के बहुत सारे काम चड़ रहे हैं मैं भाल का तिर्थ और वहाँ हो रहे कारेकों बार में सोची रहा था कि मेरी नजर एक सुन्दर सी आर्ट बुक पर पड़ी यह किताब मेरे आवास के बहार कोई मेरे लिए छोड़ कर गया था इसमें भगवान स्रीकृष्ण के अनेकों रूप अनेकों भव्य तस्वीरे थी बड़ी मोहक तस्वीरे थी और बड़ी मिनिंगफुल तस्वीरे थी मैंने किताब के पन्ने पलटना शुरू किया तो मेरी जीगिया सा जरा और बढ़ गई जब मैंने इस किताब और उने सारे चीतरों को देखा और उस पर मेरे लिए एक संदेश लिखा तो वो जब पढ़ा तो मेरा मन कर गया कि उनसे मैं मिलू जो एक किताब मेरे घर के बाहर छोड़के चले गए है मुझे उनको मिलना चाहिए तो मेरी ओफिस न उनको संपर किया दूसरे ही दिन उनको मिलने के लिए बुलाया और मेरी जिग्यासा इतनी थी आर्ट बुक को देख करके श्री कृष्ण के अलग-अलग रूपों को देख करके इसी जिग्यासा में मेरी मुलाकात हुई जदुरानी दासीजी से वे अमेरिकन है, जन्मा अमेरिका में हुआ, लालन पालन अमेरिका में हुआ, जेदुरानी दासी जी इस कौन से जुड़ी है, हरे कृष्ण मुमेंट से जुड़ी हुए है, और उनकी एक बहुत बड़ी विशेस्ता है, भक्ती आर्ट में वो निपून है, आप जानते हैं, अभी दो दिन बाद ही, एक सेतंबर को, इस कौन के समस्थापक, स्रीलव प्रभुपात स्वामी जी की 125 वी यहनती है, जदुरानी दासी जी इसी सिलसल में भारत आई थी, मेरे सामने बड़ा सवाल ये था, कि जिनका जन्म अमेरिका में हुआ, जो भारतिये भावों से इत मेरे उन से लंबी बात हुई थी, लिकिन मैं आपको उसका कुछ हिस्सा सुनाना चाहता हूं, जदुरानी जी, हरे कृष्णा, I have read a little about bhakti art, but tell our listeners more about it, your passion and interest towards it is great. So, bhakti art, we have one article in the Bhakti Art Illuminations, which explains how this art is not coming from the mind or imagination, but it's from the ancient Vedic scriptures, like Brahma-samhita, वेनुं करायनी पतितम स्कलितम सिकंदा, from the Goswamis of Vrindavan, from Lord Brahma himself, इस्री पर्णाप्र्णा साचितना विग्रहा, how he carries the flute, how all of his senses can act for any other sense, and Śrīmad-Bhagautam, बड़ा भवतंग नतवरवप्पूं कार्नी, O कार्नी कार्नी कार्णी तम, everything, he wears a कार्नी कार्णी कार्णी फ्लार on his ear, he makes the impressions of his lotus feet all over the land of Vrindavan, the cowherd boys sing of his glories, his flute attracts the hearts and minds of all fortunate beings, so everything is from the ancient Vedic scriptures, and the power of the scriptures which are coming from transcendental personalities, and the pure devotees who are bringing it, the art has their power, and that's why it's transformational, it's not my power at all. Jadurani Ji, I have one different type of question for you, since 1966, in a way, and from 1976 physically, you have been associated with India for long. Will you please tell me, what does India mean to you? Prime Minister Ji, India means everything to me. I was mentioning, I think, to the Honorable President a few days ago, that India has come up so much in technical advancement, and following the West very well, with Twitter, and Instagram, and iPhones, and big buildings, and so much facility, but I know that that's not the real glory of India. What makes India glorious is the fact that Krishna Himself, the Avatari, appeared here, and all the Avatars appeared here. Lord Shiva appeared here. Lord Ram appeared here. All the holy rivers are here. All the holy places of Vaishnava culture are here. And so India, especially Vrindavan, is the most important place in the universe. Vrindavan is the source of all the Vaikuntha planets, the source of Dvorka, the source of the whole material creation. So I love India. Thank you, Jadurani Ji. Hare Krishna. साथियों, दुनिया के लोग, जब आज भारती अध्यात्मा और दरसन के बारे में, इतना कुछ सोचते हैं, तो हमारी भी जिम्मेदारी हैं, कि हम अपनी इन महान परमपुराओं को आगे लेकर जाएं. जो काल बाही है उसे छोड़ना ही है लेकिन जो काल आतीत है उसे आगे भी ले जाना है हम अपने परव मनाएं उसकी वैज्ञानिकता को समझे उसकी पीछे के हार्थ को समझे इतना ही नहीं हर परव में कोईनों कोई संदेश है वो इनको समस्कार है, हमें इसे जानना भी है, जीना भी है और आने वाली पीडियों के लिए विरासत के रूप में उसे आगे बढ़ाना भी है मैं एक बार फिर सभी देश्वासियों को जन्मास्त्मी की बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूँ मेरे प्यारे देश्वासियों, इस कोरोना कालखंड में स्वच्छता के विशे में मुझे जितनी बाते करनी चाहिए थी लगता है शायद उसमें कुछ कमी आ गई थी मुझे भी लगता है कि स्वच्छता के अभियान को हमें रती भर भी ओजल नहीं होने देना है राष्ट निर्मान के लिए सब का प्रयास कैसे सब का विकास करता है इसके उधारन हमें प्रेणा भी देते हैं और कुछ करने के लिए एक नई उर्जा भर देते हैं नया विश्वास भर देते हैं हमारे संकल्प में जान भूंग देते हैं हम ये भली बाती जानते हैं कि जब भी स्वच्छ भारत अभियान की बात आती हैं तो इंदोर का नाम आता ही आता है क्योंकि इंदोर ने स्वच्छता के समझ में अपनी एक विशेस पहचान बनाई है और इंदोर के नागरिक इसके अभिनंदन के अधिकारी भी है हमारे इंदोर कई वर्सों से स्वच्छ भारत रैंकिंग में पहले नंबर पर बना हुआ है अब इंदोर के लोग स्वच्छ भारत के इस रैंकिंग से संतोसमा करके बैठना नहीं चाहते हैं वे आगे बढ़ना चाहते हैं कुछ नया करना चाहते हैं और उन्होंने क्या मन में स्थान ली हैं उन्होंने वाटर प्लस सीटी बनाए रखने के लिए जी जान से जुटे हुए हैं वाटर प्लस सीटी यानी एशा सहर जहां बीना ट्रिक्मेंट के कोई भी सिवेच किसी सारवजनिक जलसरोत में नहीं डाला जाता यहां के नागरिकों ने खुद आगया कर अपनी नालियों को सीवर लाइन से जोड़ा है स्वच्छता अभियान भी चलाया है और इस विजह से सरस्वती और कान नदियों में गिरने वाला गंदा पानी भी काफी कम हुआ है और सुधार नजना रहा है आज जब हमारा देश आजादी का अमुरुत महुत सो मना रहा है तो हमें याद रखना है कि स्वच्छ भारत अभियान के संकल्प को हमें कभी भी मंद नहीं पढ़ने देना है हमारे देश में जितने ज़्यादा शहर वाटर प्लस सीटी होंगे उतना ही स्वच्छता भी बढ़ेगी हमारी नदिया भी साफ होगी और पानी बचाने की एक मान्मिय जिम्मेवारी निभाने के संसकार भी होंगे चाथियों मेरे सामने एक उधारन बिहार के मधूबनी से आया है मधूबनी में डॉक्टर राजेंदर पुसाद करशी विश्विद्याले और वहां के स्थानिय करशी विज्यान केंद्र ने मिल करके एक अच्छा प्रयास किया है इसका लाग किसानों को तो हो ही रहा है इससे स्वच्छ भारत अभ्यान को भी नई ताकत मिल रही है विश्विद्याले की इस पहल का नाम है सुखेत मोडल सुखेत मोडल का मकसद है गावों में प्रदूशन को कम करना इस मोडल के तहर गावों के किसानों से गोबर और खेतों घरों से निकलने वाला अन्य कच्छा एकठ़ा किया जाता है और बदले में गावों वालों को रसोई गय सिलिंडर के लिए पैसे दिये जाते हैं जो कच्रा गाउं से 31 होता है उसके निपतारे के लिए वर्मी कंपोस बनाने का भी काम किया जा रहा है यानि सुखित मोडेल के चार लागतों सीधे सीधे नजर आते हैं एक तो गाउं को प्रद्विशन से मुक्ति दूसरा गाउं को गंदगी से मुक्ति तीसरा गाउं वालों को रसोई गैस सिलेंडर के लिए पैसे और चौथा गाउं के किसानों को जैविखाद अब सूचिए इस तरह के प्रयास हमारे गाउं की शक्ति कितनी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं यही तो आत्मनिर भरता क्या विशय है मैं देश की प्रतेक पंचायद से कहूंगा कि ऐसा कुछ करने का वो भी अपने हाँ जरूर सूचे और साथियों जब हम एक लक्ष लेकर निकल परते हैं न तो नतीजे का मिलना निश्चित होता है आप देखिए न हमारे तमिल्लाडू में स्रीविगंगा जिले की कांजी रंगाल पंचायद देखिए इस छोटी से पंचायद ने क्या किया यहां पर आपको वेश से बिजली बनाने का एक लोकल प्रोजेक्ट अपने गाउं में लगा दिया है पूरे गाउं से कच्रा इखटा होता है उससे बिजली बनती है और बचे हुए प्रोडक्स को कीट नाशक के रुप में बेज भी दिया जाता है गाउं के इस पावर प्रांट की इक्षमता प्रत पैसा तो बची रहा है वो पैसा दूसरे विकास के कामों में इस्तमाल किया जा रहा है अब मुझे बताइए तमिल नाडू के सिविगंगा जिले की एक छोटी सी पंचायत हम सभी देशवास्यों को कुछ करने की प्रेणा देती हैं यह नहीं देती हैं कमाल ही किया है उन्हों और विदेशों में रहने वाले हमारे भारतिय समुदाय के लोग हैं वे भी मुझे बहुत सी नहीं-णही जानकारिया देते रहते हैं और मुझे भी कभी-कभी मन की बात में विदेशों में जो अनोखे कारकम चलते हैं उसकी बाते आपके साथ सेर करना अच्छा लगता है आज भी मैं आपका कुछ ऐसे लोगों से परिचे करा हूँगा लेकिन उससे पहले मैं आपको एक अडियो सुनाना चाहता हूं थोड़ा गोर से सुनिएगा रेडियो यूनिटी 90 FM नमो नम सर्वेप्यह ममनाम गंगा भवन्तु शुर्वन्तु रेडियो यूनिटी 90 FM एक भारत स्रेष्ट भारत आहम एकता मूर्ति याहा मार्क दर्शिका एवं रेडियो यूनिटी माध्यमे आरजे असमे अध्य संस्कृत दीनम अस्ती सर्वेप्यह बहबह सुपकामनाय अस्ते सर्दार वल्लब्भाई पटेल महा दयश्य लोह पूरुशह इती उच्यते त्रयो दशा विमसती सहस्त्र तमे वर्षे लोह संग्रहश्य अभ्यानम प्रारब्दम चतुर त्रिम्षत अधिक सतम टन परिमितम लोहश्य गलनम क्रुतम साथियों बाषा तो आप समझ गए होंगे ये रेडियो पर संस्कृत में बात की जा रही है और जो बात कर रही है वो है आरजे गंगा आरजे गंगा गुजरात के रेडियो जोकिस के ग्रूप की एक सदस्य है उनके और भी साथी है जैसे आरजे निलम आरजे गुरू और आरजे हेतल ये सभी लोग मिलकर गुजरात में किवडिया में इस समय संस्कृत भाषा का मान बढ़ाने में जुटे हुए है और आपको मालूम है ने ये किवडिया वही है जहां दुनिया का सबसे उंचा स्टेच्यू हमारे देश का गवरव स्टेच्यू अफ यूनिटी जहां पर है उस किवडिया के में बात कर रहा हूँ और ये सब ऐसे रेडियो जोकिज हैं जो एक साथ कई भूमिकाई निभाते हैं एक गैड के रूप में भी अपनी सेवा देते हैं और साथ साथ कॉम्यूनिटी रेडियो इनिसिटिव रेडियो यूनिटी 90 एफेम उसका संचालन भी करते हैं ये आर्जे अपने स्रोताओं स संस्कृत भासा में बात करते हैं उन्हें संस्कृत में जानकारी उपलब्त कराते हैं साथियों हमारे यहां संस्कृत के बारे में कहा गया है अर्था हमारी संस्कृत भासा सरस भी है सरल भी है संस्कृत अपने विचारों अपने साहित्य के माध्यम से ये ज्ञान विज्ञान और राष्ट की एकता का भी पोशन करती हैं उसे मजबूत करती हैं संस्कृत साहित्य में मानवताव और ज्ञान का ऐसा ही दिव्य दर्शन है जो किसी को भी आकर्सित कर सकता है हाली में मुझे कई ऐसे लोगों के बारे में जानने को मिला जो विदेशों में संस्कृत पढ़ाने का प्रेरक काल्य कर रहे हैं ऐसे एक व्यक्ति हैं सिमान, रटगर, कॉर्टिन होर्ष्ट जो आईरलेंड में संस्कृत के जाने माने विद्वान और शिक्षक हैं और वहां के बच्चों को संस्कृत पढ़ाते हैं इधर हमारे यहां पूरब में भारत और थाइलेंड के बीच संस्कृतिक समंधों की मजबूती में संस्कृत भाषा के भी एक एहम भूमिका है डॉक्टर चिरापत प्रपंड विद्या और डॉक्टर कुसुमा रक्षामनी यह दोनों थाइलेंड में संस्कृत भाषा के प्रचार प्रसार में बहुत महत्मपून भूमिका निभा रहे हैं उन्होंने थाई और संस्कृत भाषा में तुलनात्मक साहिते की रचना भी की है ऐसे ही एक प्रफेसर है सिमान बोरिस जाकरिण रशिया में मोस्को स्टेट उनिवर्सिटी में यह संस्कृत पढ़ाते हैं उन्होंने कई शोध पत्र और पुस्तके प्रकासित की है उन्होंने कई पुस्तकों का संस्कृत से रूशी भाषा में अनुवाद भी किया है इसी तरह सीडिनी संस्कृत स्कूल आउस्ट्रेलिया के उन प्रमुख समस्तानों में से एक है जहां विद्यार्तियों को संस्कृत भाषा पढ़ाई जाती है ये स्कूल बच्चों के लिए संस्कृत ग्रामर केम्प, संस्कृत नाटक और संस्कृत दिवस जैसे कारकमों का भी आयुजन करते हैं साथियों हाल के दिनों में जो प्रयास हुए हैं उनसे संस्कृत को लेकर एक नई जागरुकत आई है अब समय हैं कि इस दिशा में हम अपने प्रयास और बढ़ा हैं हमारी विरासत को संजोना, उसको समालना, नई पीड़ी को देना ये हम सब का करतव्य है और भावी पीडियों का उस पर हक भी है अब समय हैं इन कामों के लिए भी सब का प्रयास ज़्यादा बढ़े आते हैं, ऐसी किसी जानकरी आपके पास है, तो कुर्पया, हैस्टेग, सेलिब्रेटिंग संस्कृत के साथ सोशल मीडिया पर उनसे समझी जानकरी जरूर साजा करे मेरे प्यारे देशवासियों, अगले कुछ दिनों में ही विश्व कर्मा जैनती भी आने वाली है भगवान विश्व कर्मा को हमारे हाँ विश्व की स्रिजन सक्ति का प्रतिक माना गया है जो भी अपने कौशलिय से किसी वस्तु का निर्मान करता है, स्रिजन करता है चाए वो सिलाई, कढ़ाई हो, सौपपेर हो, या फिर सेटलाइट ये सब भगवान विश्व कर्मा का प्रगटी कर रहा है दुनिया में भले स्किल की पहचान आज नए तरीके से हो रही है लेकिन हमारे रूशियों ने तो हजारों सालों से स्कील और स्केल पर बल दिया है उन्होंने स्कील को, हुनर को, कौशल को आस्था से जोड़कर हमारे जीवन दर्शन का हिस्सा बना दिया है हमारे वेदों ने भी कई सुक्त भगवान विश्व कर्मा को समर्पित के हैं सुरुष्ट्री की जितने भी बड़ी रचनाएं हैं, जो भी नए और बड़े काम हुए हैं हमारे सास्त्रों में उनका स्रे भगवान विश्व कर्मा को ही दिया गया है ये एक तरह से इस बात का प्रतीक है कि समसार में जो कुछ भी डवलप्मेंट और इनोवेशन होता है वो स्किल्स के जरिये ही होता है भगवान विश्व कर्मा की जैन्ती और उनकी पूजा के बिशे यही भाव है और हमारे सास्त्रों में ये भी कहा गया है अर्थात जो सुरुष्टी और निर्मान से जुड़े सभी कर्म करता है वह विश्व कर्मा है हमारे सास्त्रों की नजर में हमारे आसपास निर्मान और स्रजन में जुटे जितने विश्कील हुनर्मन लोग है वो भगवान विश्व कर्मा की विरासत है इनके बिना हम अपने जीवन की कलपना भी नहीं कर सकते आप सोच कर देखिए आपके घर में बिजली की कुछ दिक्कत आ जाए और आपका कोई इलेक्रिशन ना मिले तो क्या होगा आपके सामने कितनी बड़ी परिशान ही आ जाएगी हमारा जीवन ऐसे ही अनेकों स्कील लोगों की वज़े से चलता है आप अपने आस्पात देखिए लोहे का काम करने वाले हो मिटी के बरतन बनाने वाले हो लकड़ी का सामान बनाने वाले हो बिजली का काम करने वाले हो घरों में पेंट करने वाले हो सभाई करने हो या फिर मोबाईल लेप्टॉप का रिपेर करने वाले ये सभी साथी अपनी स्कील की वज़े से ही जाने जाते हैं आदुनिक स्वरूप में ये भी विश्वकर्मा ही है लेकिन साथियो इसका एक और पहलू भी है और वो कभी-कभी चिंता भी कराता है जिस देश में जहांकि संस्कूर्ति में, परमपरा में, सोच में हुनर को, स्कील मैन पावर को भगवान विश्वकर्मा के साथ जोड़ दिया गया हो वहां स्थित्या कैसे बदल गई एक समय हमारे पारिवारिक जीवन, सामाजिक जीवन, राष्ट जीवन पर कौशल्य का बहुत बड़ा प्रभाव रहता था लेकिन गुलामी के लंबे कालखन में हुनर को इस तरह का सम्मान देने वाली भावना धिरे धिरे विश्वर्त हो गई सोच कुछ ऐसी बन गई कि हुनर अधारित कारियों को छोटा समझा जाने लगा और अब आज देखिए पूरी दुनिया सबसे ज़्यादा हुनर यानि स्किल पर ही बल दे रही है भगवान विश्व कर्मा की पूजा भी सिर्फ आपचा रिखता हों से पूरी नहीं होगी हमें हुनर को सम्मान देना होगा हुनर मंद होने के लिए महनत करनी होगी हुनर मंद होने का गर्वे होना चाहिए जब हम कुछ न कुछ नया करें कुछ इनोवेट करे, कुछ ऐसा स्रिजित करे, जिससे समाज का हीत हो, लोकों का जीवन आसान बने, तब हमारी विश्व कर्मा पूजा सार्थक होगी। आज दुनिया में स्कील लोगों के लिए अवसरों की कमी नहीं है, प्रगति के कितने सारे रास्ते आज स्कील से तयार हो रहे हैं, तो आईए इस बार हम भगवान विश्व कर्मा की पूजा पर आस्ता के साथ साथ उनके संदेश को भी अपनाने का संकल पकरे, हमारी पूजा का भाव यही होना चाहिए, कि हम स्कील के महत्व को समझेंगे, और स्कील लोगों को, क्या है वो कोई भी काम करता हो, उन्हें पूरा सम्मान भी देंगे, मेरे प्यारे देश्वासियों, यह समय आजाजे के 75 साल का है, इस साल तो हमें हर दिन नए संकल पलेने हैं, नया जवा बढ़ाना है, हमारा भारत जब आजाजे के 100 साल पूर्य करेगा, तब हमारे यह संकल भी उसकी सफलता की बुनियात में नजर आएंगे, इसलिए हमें यह मोका जाने नहीं देना है, हमें इसमें अपना जादा से जादा योगदान देना है, और इन प्रयासों के कड़ाई भी, देश में 62 करोड से ज़्यादा वैक्सिन की डोच दी जा चुकी है, लेकिन फिर भी हमें सावधानी रखनी है, सतर्कता रखनी है, और हाँ, हमेशा की तरफ जब भी आप कुछ नया करें, नया सोचें, तो उसमें मुझे भी जरूर शामिल करिएगा, मुझे आपके पत्र और मेसेजिर का इंतजार रहेगा, इसी कामणा के साथ आप सभी को आने वाले परवों की एक बार फिर धेरों बधाईयां, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार बहुत पर द На наверное वोर परोबड़ में चरहें, आपके बारा नमस्क्ति की आहेगा धिर खुटीड कै पृटी एकरें इपके एक पार तो तूर ममें मृझेि, बहुत बssen陌ना विए कृसे संवे एक प्रोरावशी if के देन